क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store? तो देर किस बात की? अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से पड़ता online shopping और service platform है आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाग से ज़ादा संतोष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा देश हिना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी e-sevah गति विद्या यानी online व्यवसाय को अब अंतर राश्टिय स्तर पर पहुँचाने जा रहे हैं skvmarket.in शौपिंग सुकून के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमश्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नंदिनी यादोब वक्त हो चुका है बिहार की ख़बरों करों करते हैं ख़बर के और भाजपा के राश्वे प्रवक्ताव बिहार सरकार के पुरों बंतरी शेहनवाज हुसेन भागल पर पहुचें जहां पहले तो उन्होंने सरकेट हाउस में पार्टी कारे करताओं से मुलाकात की जबकि मीडिया से रूबरू होते हुए शेहनवाज हुसेन ने मोतिहारी में जहरीली शराप से हो रही मौतों पर सरकार पर जम कर निशाना साधा इस दोरान शेहनवाज हुसेन ने कहा कि बिहार में शराप बंदी लागू है भाजपा ने शराप बंदी का समर्थन किया था मौत के तांडव का समर्थन नहीं किया था इसके बाद उन्होंने क्या कुछ कहा चलिया आपको सुनाते हैं उनका जबरदस्ती बेहर के पूर्व मुख्य मंध्री जीतन राम मान जीं ने बयान देते हुए नितीश गुमार की सराहना की और कहा कि बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार बिहार में एतिहासिक घोशडा किया है बिहार में शराब मौत पर पिरित परिशनों को 4 लाख मुआज़ा देने की घोशडा की है इस पर बेहार के पुर्व मुख्य मंत्री जीतन राम मान जी ने गया में प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि नितीश कुमार जी का बड़पन है शराब मौत पर मुआवजा ने देने की बात कही गए हलांकि शराब कानून अच्छी से है उसमें शेंसोधन करने की सरूरत है करते हैं उसको देखने किया सकता है आज यतने भी इसके सलते जेल में हैं तो उसमें गरीमों की संख्या ज्यादा है बड़े मस्केटियस चूट जाते हैं तो इसलिए हम आप इस पर बोलना भी बंद करते हैं तो कि बार बार हमारा स्टैन तो है ही है सब को ही जानते हैं उसके बावजूद भी आप लोग बुच्चे हैं तो उनको पूचित नहीं लगता है कि एक बार सो और जैसा कि है हमने मांग किया था और शिधान जता है मानने लिया है मानने मुपन देखी कि इस पर एक बार भी बिहार प्रदेश जद्यू पार्टी के प्रदेश अध्धक्ष उमेश कुश्वाहा के अनुमोदन के बाद गया जिला कारेकारी कमीटी की सूची को जारी कर दिया गया है शहर के नगमतिया रोडसित जद्यू कारेयाले में जद्यू जिलाधक्ष अभेकुश्वाहा ने नए कारेकारी कमीटी के सरदस्यों की सूची जारी की जोरान अभेकुश्वाहा ने कहा कि प्रदेश अध्धक्ष उमेश कुश्वाहा के अनुमोदन के बाद नए जिला कम एक सो एकामन सदस्य कमिटी हम लोगों ने जारी की है मानिय प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुस्वाह जी के अनुमति अनुमोधन के बाद हम इस कमिटी को जारी किये हैं जिसमें उपा ध्यक्ष 47 है महा सचीब 50 हैं सचीब एकामन है उसा ध्यक्ष एक है पैक्स अद्धक्षों के द्वारा धान मिलने के बाद धान के मिलिंग नहीं होने के वज़े से पैक्स अद्धक्षकों की मुश्किलें बढ़ गई है कि गई जिसमें मात्र जो है से साथ लोट चावल अभी तक गीरा है और बाकी सेश जो है तो हम लोग को लगभग एक महिना में एक लोट गेटा है यही जैसे उम्र इसा राइस मिल का व्यवस्था है और व्यवस्था उसके पीछे कारण है कि छमता के नुसार जो है और यहां करण मंदर प्रादिकारी दवारा जैसे हम लोग को वहां टैगिंग कर दे गया है मसवड़ी पुनपुन धनरुबा और पैक्स को यह वहां पर जोड़ दिया गया है और यह देखा नहीं गया कि इस यह मार गिराप पाएगा कि नगिराप आगा और दोड़ी पठंट से हुं मेरा मिल का टैगिंग ओम ईशा राइस मिल बीर में किया गया है उस मिल की छमता इतनी कम है और पूरा अनमंडल का उस में टैगिंग एट्यों साहिब के द्वारा कर दिया गया है जिससे चावल गिराने में इतनी देर उसे हो रहा है कि 45 दिन आज हो गया 6 लोट पहले चावल गिरा है और 45 दिन में एक लोट भी हमारी चावल नहीं गिरी है जिसका शिकायत हम अपना जिला सहकार्ता पदयतकारे को फोन के दुवारा कई एक वर कर चुके हैं बिहार के राजपाल राजियंद विश्वनात आ लेकर ने मुझाफरपुर के भगवानपुर सिद्प्रावेट कॉलेश में पहुँचकर यूथ 20 के मचवर चात्रों को समबोधित किया और इस दोरान भाजपा के पुरव प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद डॉक्टर संजय जैसवाल मुझदफर पूर सांसद अजय निशाद पुरव मंत्री भी मौझूद रहें बतादे इस कारिक्रम के शुरुवात महा महीम राजपाल ने दीप प्रजवलित करके की है आने वाला समय अपने युवाओं का है और इसके तैट उनको आज सक्षम बनना है सब युवाओं है आने वाले 25 वर्षों के लिए अमरुत काल के लिए तैयार हो और स्वा को जागरण करके स्वा का जागरण करके इस देश को इस अपने देश के भवितववे को और आने वाले पिडियों को एक अच्छा मारगे दरशन करें युवाओं ने करना की बिहार के स्मार्ट सिटी में शामिल हुए मुजफ़द बूर शहर में स्मार्ट ट्रैफिकिंग सिस्टम और कंट्रोल के तहत शहर के पांच जगों पर रेट लाइट सिग्नल सिस्टम शुरू किया गया है वह स्मार्ट सिटी के तहत अब तक आठ जगों पर ट्रैफिक कंट्रोल शुरू किया गया है जिसको लेकर बताय गया कि स्मार्ट कैमरे से निगरानी की जा रही है और नियमों का पालन नहीं करने पर मोबाइल पर सेधा चलान जाएगा रुकते हैं चोटे से ब्रेक के लिए बनी रही है हमारे साथ देखते रही है प्राइम ट्रीवी क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर तो देर किस बात की अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा उदेश हिना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे है skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है बढ़ते हैं खबर के ओर मुझाफरपूर शहर बासियों को 2024 में सीवेज ट्रीट्मेंट प्लांट की सौगात मिलेगी इसको लेकर मुझाफरपूर के महापर, उब महापर और नगर आयुक्त समीद बुढकों के इंजिनियरों ने नारायडपूर में बन रहे है प्लांट का निरिक्षड किया वहीं इसको लेकर महापर नर्मला साहू ने बताये कि इस प्लांट का नर्माट 2021 तक ही पूरा होना था लेकिन एनोसी के कारण लेट लतीफी हुई जिसके कारण 2024 तक इसका नर्माट पूरा होगा तो अभी इसमें थो एक साल का वक्त तब इनको लगेगा काम को पूर्ण होने में लेकिन हम लोग का प्रयास है कि इस बार पूरा सहर को जल जमाब सड़क के पास पहाड के किनारे टेंपो चाला की लाठी डंडे एवं पत्थर से कुचल कर निर्मम हत्या कर दे गई जसके बाद मृतिका की पत्नी फुल कुमारी देवी ने मामले का खुलासा किया बताया जाता है कि ये निर्मम हत्या अवैद संबंद को लेकर की गई है वहीं इस हत्या के बैच 24 घंटे के अंदर ही राजगी डियस्पी और राजगी थानाद्यक्ष मुस्ताक एहमत के नित्यतु में चाप इमारी करते हुए मामले को सुलचाए गया प्रेमिका थे जिसके द्वारा इनको फोन करके बुलाया गया था और प्रेमिका उसके पती बेटा अन्य चाप लोगों के द्वारा इनको मार्किट और पत्था से खुचाव से खत्या गया प्रेमिका पती बेटा तीन अन्य लोग है और एक की द्वारा इनको निरूप की जहां पर डेट बोड़ी मिला था सब वहीं पर हत्या हुआ था कहीं आउग हत्या पर हत्या पर इत्हां चला है जिसके निशान देही पर बिहार थान अच्छिद अलाके के गड़ पर महले में च्छापे मारी करते हजारों जुन्दा कार्टूज और दो पिस्टल वद तीन खाली मैकजिन बरामत किया गया जिसके बाद पुलिस ने दो तसकरों को भी गिरफतार कर चेल भेज दिया है जिन्दा कार्टूज बरामत हुए हैं दोनों कार्टूज दो तरह के कार्टूज हैं एक जो देशी कट्टे में प्रियों कि नालंदर जिलान तरगत चंडी थानशित इलाके के विश्णूपूर फोर लाइन के पास पुलिस ने एक युवक के शव को बरामत किया है जिसके अधिन्दा के माइसरे बरामत की मनें ने खिमें दोनों कि नालंदर गता है और लोग के यहांसे ब करता हैं मोतिहारी में जहरीली से मौत की घटना के बाद जन अधिकार पार्टी के रास्ट्रे अध्यक्ष पुरुवसांसत पपुयादो तुर्कॉलिया पहुँच करमतक के पज़नों से मुलाकात किया उसके बाद सदर अस्पताल में इलाजरत लोगों से मुलाकात कर उनके स्वास की जानकारी ली जोरान जन अधिकार पार्टी के रास्ट्रे अध्यक्ष पुरुवसांसत पपुयादों ने प्रेस वार्टा को संबोधित किया इस को आप इस दर का खौप होगा वह परिवार भी गया इसमें मेरा है कि आप 70% टेक्सेस को कर दीए गौप पंचायत में सराब नहीं विखे शेखोपूर सराय पर अंतरगत अंबारी पंचायत में गेरमजरुआ जमीन पर खेती कर अपना जिवन यापन कर रहे अनुसूचित जाती को दबंगों के द्वारा परिशान किया जा रहा है जिसको लेकर परिशान ग्रामिडों की द्वारा मदद की गुहार लगाई गई वहें इसकी जानकारी देते हुए अनसूचित जाती के खेत में उतर कर प्रदशन शुरू करते हुए कहा कि पिछले कई सालों से इसी खेत पर अनाज उपजा कर अपना जीवन यापन कर रहे हैं लेकिन कुछ दबंगों के द्वारा लगतार परिशान किया जा रहा है महीपड़ित ने इस मामली को लेकर शेकपूरा जिला दीकारी एवं शेखोपुर सराय अंचला दिकारी से न्याय की मांकी है है घर हम भारी थाना से कुपूर सराय जिला से पूरा हम कोई ही दिक्कत है कि हम लोग मलब हम जब मलब एक अठा दो कठा मलब सब पासमान दोबी अधी अधी पासी और जा नहीं मलब जितना है हर जन लोग हम सबन मिलके हम उप जाते खाते थे और इसी को पेट पलवनी मलब किposition दूट चल रहा था और हम समन के मालूम नहीं कि कितना दिन से हं समन जोत रहे हैं हमरा जितना बाबा दादा जूतना के मार्टी काट-काट घर को Si pregnant में का वाज का टीम नालंदा जिला से चल करके मुझे सिकायत मिली कि यहां बरसो साउट डिएड़ सो दोसो बरस से पहले दादा पर दादा ही इनका करीब करीब 222 बिगा जो जमीन है जिससे इनका बाल बचा का पोशन पाला निसी से एक जीविका का पार्जन है और यहां के क यह क्या कर रहे हैं इनको खेत को गड़ा करके मिट्टी को ले जाकर अपने इटा पारने का भठा पर काम कर रहे हैं बेहार की खबरों में आज के लिए बस अतना ही देशुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे यह प्राहिम थीमी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर तो देर किस बात की अभी लॉगिन करें SKB Market.in SKB Market.in देश का सबसे तेजी से बड़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके SKB Market.in से अब तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा उत्देश हिना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्बाव करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्टिय स्तर पर पहुंचाने जा रहे है SKB Market.in शॉपिंग सुकून के साथ